प्रस्तुथ है पाठ तीन साना साना हाथ जोड़ी प्रिष्ठ संख्या सत्रह से तीस लेखक मधू कांकरिया लेखक परिचे मधू कांकरिया प्रिष्ठ संख्या सत्रह से तीज तक लेखक मधु कांकरिया, लेखक परिचे मधु कांकरिया। उनकी प्रमुख रचनाय हैं, पत्ता खोर, ये उपन्यास है, सलाम आखरी, खुले गगन के लाल सितारे, बीतते हुए, अंत में ईशू, ये कहानी संग्रह हैं। उन्होंने कई सुंदर यात्रा वृत्तांत भी लिखे हैं। मधु कांकरिया की रचनाओं में विचार और समवेधना की नवीनता मिलती है। समाज में व्याप्त अनेक ज्वलंत समस्याएं जैसे अप संस्कृती, महानगर की घुटन और असुरक्षा के बीच युवाओं में बढ़ती नशे की आदत। लालबक्ती इलाकों की पीड़ा आदी। उनकी रचनाओं के विशे रहे हैं। अब प्रस्तुत है पाट, साना साना हाथ जोड़ी। मैंने हैरान होकर देखा, आसमान जैसे उल्टा पड़ा था, और सारे तारे बिखर कर नीचे टिम्टिमा रहे थे। दूर धलान लेती तराई पर सितारों के गुच्छे रोश्नियों की एक जालर सी बना रहे थे। क्या था वहे। वहे रात में जग मगाता गैंग टॉक शहर था। इतिहास और वर्तमान के संधी स्थल पर कड़ा मेहनतकश बादशां का वहे एक ऐसा शहर था जिसका सब कुछ सुन्दर था। सुभे, शाम, रात। और वहे रहस्यमाई सितारों भरी रात मुझ में समोहन जगा रही थी। कुछ इस कदर के उन जादू बरे क्षणों में मेरा सब कुछ इस्थगित था, अर्थहीन था। मैं, मेरी चेतना, मेरा आसपास, मेरे भीतर बाहर सिर्फ शुन्य था। और थी अतिंद्रियता में डूबी रोश्नी की वहे जादूई जालर। धीरे धीरे एक उजास उस शुन्य से फूटने लगा, एक प्रार्थना होठों को छूने लगी। साना साना हाथ जोड़ी, गर्दहु प्रार्थना, हामरो जीवन, तिमरो कोसैली, अर्थात, छोटे छोटे हाथ जोड़ कर प्रार्थना कर रही हूं कि मेरा सारा जीवन अच्छाईयों को समर्पित हो। आज सुभह की प्रार्थना के ये बोल, मैंने एक नेपाली यूवती से सीखे थे। सुभह हमें यूम थांग के लिए निकल पड़ना था, पर आख खुलते ही मैं बालकनी की तरफ भागी, यहां के लोगों ने बताया था कि यदि मौसम साफ हो, तो बालकनी से भी तंचन जंगा दिखाई देती है। हिमाले की तीसरी सबसे बड़ी चोटी कंचन जंगा पर मौसम अच्छा होने के बावजूद, आसमान हलके हलके बादलों से ढका था। पिछले वर्ष की ही तरहें, इस बार भी बादलों के कपाट, ठाकुर जी के कपाट की तरहें बंद ही रहे कंचन जंगा न दिखनी थी न दिखी, पर सामने ही रकम रकम के रंग बिरंगे इतने सारे फूल दिखाई पड़े कि लगा फूलों के बाग में आ गई हूँ। फूलों से लदी वादियां मिलेंगी आपको। बहरहाल, गैंग टॉक से 149 किलो मीटर की दूरी पर यूम थांग था, यूम थांग यानि घाटियां, सारे रास्ते हिमाले की गहनतम घाटियां और ड्राइवर कम गाइड जिते नारगे मुझे बता रहा था। क्या वहाँ बर्फ मिलेगी? मैं बचकाने उत्साह से पूछने लगती हूँ. चलिए तो, जगह जगह गदराए पाइन और धूपी के खोबसूरत नुकिले पेड़ों का जायजा लेते हुए हम पहाड़ी रास्तों पर आगे बढ़ने लगे कि एक जगह दिखाई दी, एक कतार में लगी सफेद सफेद बौध पताकाएं. किसी धज की तरहे लहराती, शान्ती और अहिंसा की प्रतीक ये पताकाएं जिन पर मंतर लिखे हुए थे. नारगे ने बताया, यहां बुध की बड़ी मान्यता है. जब भी किसी बुधिष्ट की मृत्ती होती है, उसकी आत्मा की शान्ती के लिए शहर से दूर किसी भी पवित्र स्थान पर एक सौ आठ श्वेद पताकाएं फैरा दी जाती है. नहीं, इन्हें उतारा नहीं जाता है. यह धीरे धीरे अपने आप ही नश्ट हो जाती है. कई बार किसी नए कार्ये की शुरुवात में भी यह पताकाएं लगा दी जाती हैं. पर वे रंगीन होती हैं. नारगे बोलता जा रहा था और मेरी नजर उसकी जीप में लगी दला लामा की तस्वीर पर टिकी हुई थी. कई दुकानों पर भी मैंने दलाई लामा की ऐसी ही तस्वीर देखी थी. हिचकोले खाती हमारी जीप थोड़ी और आगे बढ़ी. अपनी लुभावनी हसी बिखेरते हुए जितेन बताने लगा, इस जगह का नाम है कवी लोंग स्ट यहां गाइड फिल्म की शूटिंग हुई थी. तिबबत के चीजखे बमसन ने लेपचाओं के शोमेन से कुझ तेक के साथ संधी पत्र पर यहीं हस्ताक्षर किये थे. एक पत्थर यहां समारक के रूप में भी है. अर्थात एक कुटिया के भीतर घूमता चक्र. यह क्या? नारगे कहने लगा. मैडम, यह धर्म चक्र है. प्रेयर भील. इसको घूमाने से सारे पाप धुल जाते हैं. क्या? चाहे मैडान हो या पहाड, तमाम वैध्यानिक प्रगतियों के बावजूद इस देश की आत्मा एक जैसी? लोगों की आस्थाएं, विश्वास, अंध विश्वास, पाप पुन्य की अवधारनाएं और कल्पनाएं एक जैसी? रफ्ता रफ्ता हम उचाई की ओर बढ़ने लगे, बाजार, लोग और बस्तियां पीछे छूटने लगे, अब परिद्रिश्य से चलते चलते स्वेटर बुन्ती नेपाली युवतियां और पीट पर भारी भरकम कार्टून धोते बौने से दिखते बहादुर नेपाली जल हो रहे थे, अब नीचे देखने पर घाठियों में ताश के घरों की तरहे पेड़ पौधों के बीच छोटे छोटे घर दिखाई दे रहे थे, हिमालय भी अब छोटी छोटी पहाडियों की रूप में नहीं, वरन अपने विराट रूप एवं वैभव के सामने आने वा काम्य हिमालय, पल-पल परिवर्तित हिमालय और देखते देखते रास्ते वीरान, संकरे और जलेभी की तरहें घुमाओदार होने लगे थे, हिमालय बड़ा होते होते विशाल काय होने लगा, घटाएं गहराती गहराती पाताल नापने लगी, वादियां चौडई होने पूल शिद्दत से मुस्कराने लगे। उन भीमकाय परवतों के बीच और घाटियों के ऊपर बने संकरे कच्चे पक्के रास्तों से गुजरते यू लग रहा था जैसे हम किसी सगन हर्याली वाली गुफा के बीच हिचकोले खाते निकल रहे हो। इस बिखरी असीम सुंदर्ता का मन पर यह प्रभाव पड़ा कि सभी सैलानी जूम जूम कर गाने लगे। सुहाना सफर और ये मौसम हसी। पर मैं मौन थी। किसी रिशी की तरहे शांत थी। मैं चाहती थी कि इस सारे परिद्रिश्य को अपने भीतर भर लू। पर मेरे भीतर कुछ बूंद बूंद पिघलने लगा था। जीब की खिडकी से मुण की निकाल निकाल मैं कभी आसमान को छूते परवतों के शिखर देखती तो कभी उपर से दूध की धार की तरहे जर जर गिरते जल प्रपातों को। तो कभी नीचे चिकने चिकने गुलाबी पत्थरों के बीच इठला इठला कर बहती चांदी की तरहे कौंध मारती बनी ठनी तिस्ता नदी को। सिली गुडी से ही हमारे साथ थी यह तिस्ता नदी पर यहां उसका सौंदर्य पराकाष्ठा पर था। इतनी खुबसूरत नदी मैंने पहली बार देखी थी। मैं रुमान्चित थी, पुलकित थी, चिडिया के पंखों की तरहे हलकी थी। मेरे नगपती, मेरे विशाल। मैंने हिमाले को सलामी देनी चाही कि तभी जीप एक जगह रुकी। खुब उचाई से पूरे वेग के साथ उपर शिकरों के भी शिकर से गिरता फेन उगलता झरना। इसका नाम था सेवन सिस्टर्स वाटर फॉल। फ्लेश चमकने लगे। सभी सैलानी इन खुबसूरत लमहों की रंगत को कैमरे में कैद करने में मशगूल थे। आदिम युग की किसी अभिशप्त राजकुमारी सी, मैं भी नीचे बिखरे भारी भरकम पत्थरों पर बैठ जरने के संगीत के साथ ही आत्मा का संगीत सुनने लगी। थोड़ी देर बाद ही बहती जलधारा में पाम डुबोया तो भीतर तक भीग गई। मन काव्य में हो उठा, सत्य और सौंदर्य को छूने लगा। जीवन की अनंतता का प्रतीक वह जरना, उन अदभुत अनूठे क्षणों में मुझ में जीवन की शक्ती का एहसास हो रहा था। इस कदर प्रतीत हुआ कि जैसे मैं स्वैम भी देश और काल की सरहदों से दूर बहती धारा बन बहने लगी हूँ। भीतर की सारी तामसिकताएं और दुष्ट वासनाएं इस निर्मल धारा में बह गई। मन हुआ कि अनंत समय तक ऐसे ही बहती रहूं, सुनती रहूं इस जरने की पुकार को, पर जितेन मुझे ठेलने लगा, आगे इससे भी सुन्दर नजारे मिलेंगे। अन्मनी सी मैं उठी, थोड़ी देर बाद ही, फिर वही नजारे, आखों और आत्मा को सुख देने वाले, कहीं चटक हरे रंग का मोटा कालीन ओड़े, तो कहीं हलका पीला पन लिये, तो कहीं पलस्तर उखड़ी दिवार की तरहे पत्रीला, और देखते ही देखते परिद्रिश्य से सब छूम अंतर, जैसे किसीने जादू की छड़ी घुमा दी हो, सब पर बादलों की एक मोटी चादर, सब कुछ बादल मैं, चित्र लिखित सी मैं, माया, और चाया के इस अनूठे खेल को भर-भर आँखों देखती जा रही थी, प्रक्रती जैसे मुझे सयानी बनाने के लिए जीवन रहसियों का उदघाटन करने पर तुली हुई थी, धीरे धीरे धुन्द की चादर थोड़ी छटी, अब वहाँ पहाड नहीं, दो विपरीत दिशाओं से आते चाया पहाड थे, और थोड़ी देर बाद ही, वे चाया पहाड अपने श्रिष्ठ थम रूप में मेरे सामने थे, जीप थोड़ी देर के लिए रुकवा दी गई थी, मैंने करदन खुमाई, सब और जैसे जन्नत बिखरी पड़ी थी, नजरों के छोर तक खुबसूर्ती ही खुबसूर्ती, अपने को निरंतर दे देने की अनुभूती कराते परवत, जरने, फूलों, घाटियों और वादियों के दुरलभ नजारे, वहीं कहीं लिखा था, ठिंक ग्रीन, आश्चर ये, पलभर में ब्रमान में कितना कुछ घटित हो रहा था, सतत प्रवाहमान जरने, नीचे वेग से बहती तिस्ता नदी, सामने उठती धुंद, उपर मन्राते आवारा बादल, मध्धिम मध्धिम हवा में हिलोरे लेते प्रियुता और रूडो डेंडरों के फूल, सब अपनी अपनी लै तान और प्रवाहमें बहते हुए चैरवेती, चैरवेती, और समय के इसी सतत प्रवाहमें तिनके सा बहता हमारा वजूद, पहले बार एहसास हुआ, जीवन का आनन्द है यही चलाए मान सौंदर्य, संपूर्णता के उन क्षणों में मन इस बिखरे सौंदर्य से इस कदर एकात्म हो रहा था कि भीतर बाहर की रेखा मिट गई थी, आत्मा की सारी खड़क्यां खुलने लगी थी, मैं सचमुच ईश्वर के निकट थी, सुभह सीखी प्रार्थना फिर होटों को छुने लगी थी, साना साना हाथ जोड़ी, कि तभी वह अतिंद्रिय संसार खंडखंड हो गया, वह महाभाव सूखी टहनी सा तूट गया, दरसल मंत्र मुग्ध सी मैं तंद्रिल अवस्था में ही थोड़ी दूर निकल गई थी, कि अचानक पावों पर ब्रेक सी लगी, जैसे समादिस्त भाव में निर्ट्य करती किसी आत्मलीन निर्ट्यांगना के नुपूर अचानक तूट गए हों, मैंने देखा, इस अद्वीतिय सौंदरिय से निर्पेक्ष कुछ पहाड़ी औरतें पत्थरों पर बैठीं, पत्थर तोड रही थी, गुथे आटे सी कोमल काया पर हाथों में कुदाल और हथोडे, कईयों की पीट पर, कईयों की पीट पर बंधी थी डोको, अर्थात बड़ी टोकरी, में उनके बच्चे भी बंधे हुए थे, कुछ कुदाल को भरपूर ताकत के साथ जमीन पर मार रही थी, इतने स्वर्ग्य सौंदरिय, नदी, फूलों, वादियों और जर्नों के बीच, भूख, मौत, दैन्य और जिंदा रहने की यह जंग, मात्रित्व और श्रम साधना स साथ साथ, वहीं पर खड़े, बी आरो, अर्थात, बोर्ड, रोड, और्गनाइजेशन के एक कर्मचारी से पूछा मैंने, यह क्या हो रहा है? उसने चुहलबाजी के अंदाज में बताया, जिन रास्तों से गुजरते हुए आप हिम शिकरों से टकर लेने जा रही है, उन् का खतरनाक कार्य होगा यह है, मेरे मुह से अकस्मात निकला, वह संजीदा हो गया, कहने लगा, पिछले महीने तो एक की जान भी चली गई थी, बड़ा दूसाध्य कार्य है पहाडों पर रास्ता बनाना, पहले डाइनामाइट से चट्टानों को उड़ा दिया जाता है, फ फिर बड़े से जाले में उन्हें लंबी पट्टी की तरह बिछा कर, कटे रास्तों पर बाड़े की तरह लगाया जाता है, जरासी चूक और सीधा पाताल प्रवेश, और तभी मुझे ध्यान आया, इन्ही रास्तों पर एक जगे सिक्किम सरकार का बोड लगा था, जिस पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा था, अर्थात, आप ताजुब करेंगे, पर इन रास्तों को बनाने में लोगों ने मौत को जुठलाया है, एका एक मेरा मांसिक चैनल बदला, मन पीछे घुम गया, इसी प्रकार एक बार पलामू और गुमला के जंगलों में देखा था, पीठ पर बच्चे को कपड़े से बांध कर पत्तों की तलाश में वन वन डोलती आदिवासी युवतियां, उन आदिवासी युवतियों के फूले हुए पाउं और इन पत्थर तोड़ती पहाड़ीनों के हाथों में पड़े ठाठे, एक ही कहानी कह रहे थे, कि आम ज आतना और वंचना एक तरफ, और तभी मेरी सहयात्री मनी और जितेन मुझे खोजते खोजते वहां तक आ गए थे, मुझे घमगीन देख जितेन कहने लगा, मैडम, ये मेरे देश की आम जनता है, इन्हें तो आप कहीं भी देख लेंगी, आप इन्हें नहीं, पहाड़ों क सुन्दर्ता को देखिए, जिसके लिए आप इतने पैसे खर्च करके आई हैं, ये देश की आम जनता ही नहीं, जीवन का प्रतिसंतुलन भी हैं, ये वेस्ट एट रिपेंग हैं, कितना कम लेकर समाज को कितना अधिक वापस लोटा देती हैं, मन ही मन सोचा मैंने, हम वापस जीब की ओर मुडने लगे, कि तभी मैंने देखा, वेश्रम सुन्दरियां, किसी बात पर इस कदर खिल खिला कर हस पड़ी थी, कि जीवन लहरा उठा था, और वह सारा खंडहर, ताज महल बन गया था, हम लगातार उचाईयों पर चड़ते जा रहे थे, जितेन बता रहा था, अब हम हर मोड पर हेयर पिन बेंट लेंगे, और तेजी से उचाई पर चड़ते जाएंगे, हेयर पिन बेंट के ठीक पहले एक पड़ाव पर देखा, साथ आठ वर्ष की उम्र के धेर सारे पहाड़ी बच्चे स्कूल से लौट रहे थे, और हमसे लिफ्ट मांग रहे थे, जितेन ने बताया, हर दिन तीन साथे तीन किलोमीटर की पहाड़ी चड़ाई चड़कर ये बच्चे स्कूल जाते हैं, क्या स्कूली बस नहीं? मनी के पूछने पर जितेन हस पड़ा, मैडम, यह मैदानी नहीं, पहाड़ी इलाका है, मैदान की तरहे यहां कोई भी आपको चिकना वर्बीला नहीं मिलेगा, यहां जीवन कठोर है, नीचे तराई में ले दे कर एक ही स्कूल है, दूर दूर से बच्चे उसी स्कूल में जाते हैं, और सिर्फ पढ़ते ही नहीं इन में से अधिकांश बच्चे शाम के समय अपनी माओं के साथ मवीशियों को चराते हैं, पानी भरते हैं, जंगल से लकडियों के भारी भारी गठर ढोते हैं, खुद मैंने भी ढोई थे, खत्रा अब धीरे धीरे बढ़ने लगा था, रास्ते और भी संकरे होते जा रहे कई बार लगता जैसे रास्तों को इंच टेप से नाप कर एक जीप जितना ही चोड़ा बनाया गया है, कि जरा भी संतुलन बिगडे, इंच भर भी जीप इधर उधर खिसके, तो हम सीधे घाटियों में, इन रास्तों पर जगह जगह लिखी चेतावनिया भी हमें खत्रों क प्रती सजग कर रही थी, सामने ही लिखा था, धीरे चलाएं, घर में बच्चे आपका इंतजार कर रही हैं, थोड़ा और आगे बढ़े कि फिर एक जेतावनी, वी केर, मैन इटर अराउंड, पर हमें नर्भक्षी जानवर नहीं, दूध देने वाले याक दिखे, काले काल धेर सारी याक, पहाडों पर गिर्ती बर्फ से प्रकृतिक धंग से रक्षा करने वाले घने घने बालों वाले याक, सूरज धलने लगा था, हमने देखा कुछ पहाडी औरतें गायों को चरा कर वापस लोट रही थी, कुछ के सिर पर लकडियों के भारी भरकम गठर थे, उपर आसमान, फिर धुंध और बादलों से घिरा हुआ था, उतरती संध्या में जीप अब चाय के बागानों से गुजर रही थी, कि फिर एक दृष्षे ने मुझे खीचा, नीचे चाय के हरे भरे बागानों में कई यूवतियां बोकू पहने, अर्थात सिक्किमी परिध चाय की पत्यां तोड रही थी, नदी की तरह उफान लेता उनका यूवन और श्रम से दमकता गुलाबी चेहरा, एक यूवति ने चटक लाल रंग का बोकू पहन रखा था, सगन हर्याली के बीच चटक लाल रंग दूब के सूरज की स्वर्णिम और सात्विक आभा में कु इतना अधिक सुंदरिये, मेरे लिए असा ही है था, यूम थांग पहुचने के लिए हमें रात भर लायूंग में पढ़ाव लेना था, गगन चुम्बी पहाडों के तल में सांस लेती एक नन्ही सी शांत बसती लायूंग, सारी दौड धूप से दूर जिंदगी जहां नि बिखरे पत्थरों पर बैठ गई थी, सामने बहुत उपर से बहता जहरना, नीचे कल-कल बहती तिस्ता में मिल रहा था, मध्धिम मध्धिम हवा बह रही थी, पेल पौधे जूम रहे थे, गहरे बादलों की परतने चांद को ढक रखा था, बाहर परिंदे और लोग अपन घरों को लोट रहे थे, वाता वरण में अदभुत शान्ती थी, मंदिर की घाटियों सी, घुंगरों की रुंजुनाट सी, आखें अनयास भर आई, ज्यान का नन्हा सा बोधी सत्व जैसे भीतर उगने लगा, वहीं सुख शान्ती और सुकून है, जहां अखंडित संपून होता है, पेड, पौधे, पशु और आदमी सब अपनी अपनी लै, ताल और गती में हैं, हमारी पीड़ी ने प्रक्रती की इस लै, ताल और गती से खिलवाड कर अक्षम्या प्राध किया है, हिमाले अब मेरे लिए कविता ही नहीं, दर्शन बन गया था, अंधेरा होने के पहले ही, किसी प्रकार डगमगाती शिलाओं और पत्थरों से होकर तिस्ता नदी की धार तक पहुची, बहते पानी को अपनी अंजुली में भरा, तो अतीत भीतर धड़कने लगा, स्मृती में कौन धा, हमारे यहां जल को हाथ में लेकर संकल्प किया जा क्या संकल्प करूं, पर मैं संकल्प की स्थिती में नहीं थी, भीतर थी एक प्रार्थना, एक कमजोर व्यक्ती की प्रार्थना, भीतर का सारा हला हल, सारी तामसिकताएं बह जाएं, इसी बहती धारा में, रात धीरे धीरे गहराने लगी, हिमाले ने काला कंबल ओढ़ लिया था, जिते ने लकड़ी के बने खिलोने से उस छोटे से गेस्ट हाउस में गाने की तेज धुन पर जब अपने संगी साथियों के साथ नाचना शुरू किया, तो देखते देखते एक आदिम रात्री की महग से परियों की कहानी सी मोहक वहरात महग उठी, मस्ती और मादकता का ऐसा संक्रमन हुआ कि एक एक कर हम सभी सैलानी गोल गोल घेरा बना कर नाचने लगे, मेरी पचास वर्षिय सहेली मनी ने कुमारियों को भी मात करते हुए वो जानदार नृत्य प्रस्तुत किया कि हम सब अवाक उसे ही देखते रहे गए, कितना आनंद भरा था उसके भीतर, कहां से आता था इतना आनंद, लायूंग की सुबह, बेहद शान्त और सुरम्य, तिस्ता नदी की शान्त धारा के समान ही, कल कल कर बहती हुई, अधिकतर लोगों की जीविका का साधन, पहाड यालू, धान की खेती और दारू का व्यापार, सुबह में अकेले ही टहलने निकल गई थी, मैंने उमीद की थी, कि यहां मुझे बर्फ मिलेगी, पर अप्रेल के शुरुवाती महिने में यहां बर्फ का एक कत्रा भी नहीं था, यद्धेपी हम सी लेवल से 14,000 फीट की उचाई पर थे, मैं बर्फ देखने के लिए बेचैन थी, हम मैदानों से आये लोगों के लिए बर्फ से ढखे पहाड किसी जन्नत से कम नहीं होते, वहीं पर भूमते हुए एक सिक्किमी नव्यूवक ने मुझे बताया कि प्रदूशन के चलते स्नोफॉल लगातार कम होती जा रही है, पर यदि मैं कटाओ, चली जाओ तो मुझे वहां शर्तिय बर्फ मिल जाएगी, कटाओ यानी भारत का सुर्जर लेंड, कटाओ जो की अभी तक टूरिस्ट स्पॉर्ट नहीं बनने के कारण सुर्खियों में नहीं आया था, और अपने प्राक्रतिक स्वरूप में था, कटाओ जो लायूंग से पाँच सो फीट उँचाई पर था, और करेब दो घंटे का सफर था, वह नव्यूवक मुझे से बत उत्सुकता पूर्वक देख रही थी कि तभी गाई ने आकर बाहर थैले में रखा उसका महुआ गुदुप कर लिया था, मीठी जड़कियां देकर उसने गाई को भगा दिया था, उम्मीद, आवेश और उत्तेजना के साथ अब हमारा सफर कटाओ की ओर, कटाओ का रास्त और खतरनाक था, और उस पर धुंद और बारिश, जितेन लगभग अंदाज से गाड़ी चला रहा था, पहाड, पेड, आकाश, घाटियां, सब पर बादलों की परत, सब कुछ बादल में, बादलों को चीर कर निकलती हमारी जीब, खतरनाक रास्तों के एहसास ने हमें मौ कर दिया था, और उस पर बारिश, एक चोक और सब खलास, सांस रोके हम धुंद और फिसलन भरे रास्तों पर संभल संभल कर आगे बढ़ती जीब को देख रहे थे, हमारी सांस लेने की आवाजों के सिवाए आस-पास जीवन का कोई पता नहीं था, फिर नजर पड़ी बड अधे बड़े शब्दों में लिखी एकचेतावनी पर, If you are married, divorce speed, थोड़ी ही दूर आगे बढ़े कि फिर एकचेतावनी, दुरगटना से देर भली, सावधानी से मौत तली, करीब आधे रास्ते बाद धुंद छटी, और साथ ही त्रिष्टी और हमारे बीच फैला संभल संभल भी हटा, करीब आधे रास्ते बाद धुंद छटी, और साथ ही स्रिष्टी और हमारे बीच फैला संभल भी हटा, नारगे उत्साहित होकर कहने लगा, कटाओ हिंदुस्तान का स्विटजर लेंड है, मेरी सहली मनी स्विटजर लेंड घूम आई थी, नहीं, साओ के करीब आ रहे थे, क्योंकि दूर से ही बर्फ से ढके पहाड दिखने लगे थे, पास में जो परवत थे, वे आधे हरे काले दिख रहे थे, लग रहा था, जैसे किसी ने इन पहाडों पर पाउडर छड़क दिया हो, कहीं पाउडर बची रह गई हो, और कहीं वे धू अज़ा बर्फ है, लगता है रात में गिरी है यह बर्फ, थोड़ा और आगे बढ़ने पर अब हमें पूरी तरह बर्फ से ढके पहाड दिख रहे थे, साबुन के जाग की तरह सब और गिरी हुई बर्फ, मैं जीब की खिड़की से मुंडी निकाल निकाल कर दूर दूर त देख रही थी, चांदी से चमकते पहाड, एक एक जितेन ने पूछा, कैसा लग रहा है, मैंने जवाब दिया, राम रोचो, मैं उचल पड़ा, अरे यह नेपाली बोली कहां से सीखी, अपनी भाशा के गर्व से उसकी आँखें चमक उठी, चेहरा इत्राने लगा, और मोती की तरहे गिरने लगी, तुम्रो माया, सेंधाई मलाई सता उंच, अर्थात, तुम्हारा प्यार मुझे सदैव रुलाता है, चहुं और बिखरी यह बरफीली सुन्दरता जितेन के मन पर भी थाप लगाने लगी थी, प्रेम की जील में तेरते हुए, जूम जूम गान लगा था वह, हम सभी सैलानी अब जीब से उतर कर बरफ पर कूदने लगे थे, यहां बरफ सरवादिक थी, घुटनों तक नरम नरम बरफ, उपर आसमान और बरफ से ढके पहाड एक हो रहे थे, कई सैलानी बरफ पर लेट कर हर लमहे की रंगत को कैमरे में कैद करने में जन जन करने लगे थे, पर मन व्रिंदावन हो रहा था, भीतर जैसे देवता जाग गए थे, ख्वाहिश हुई कि मैं भी बरफ पर लेट कर इस बरफिली जन्नत को जीबर देखूं, पर मेरे पास बरफ पर पहनने वाले लंबे लंबे जूते नहीं थे, मैंने चाहा कि किरा पर ले लूँ, पर कटाओ, यूम थांग और झांगू लेक की तरहे टूरिस्ट स्पोर्ट नहीं था, इस कारण यहां झांगू की तरहे दुनिया भर की तो क्या एक भी दुकान नहीं थी, खैर दना दन फोटो खिचवाने की बजाए, मैं उस सारे परिद्रिश्य को अपन भीतर लगातार खीच रही थी, जिससे महानगर के डार्क रूम में इसे फिर फिर देख सकूँ, संपूनता के उन क्षणों में यह हिमशिकर मुझे मेरे आध्यात्मिक अतीत से जोड रहे थे, शायद ऐसी ही विभोर कर देने वाली दिव्यता के बीच हमारे रिशी मुनिय वेदों की रचना की होगी, जीवन सत्यों को खोजा होगा, सर्वे भवन्तु सुखिने का महामंत्र पाया होगा, अन्तिम संपूनता का प्रतीक वह सौंदर्य ऐसा कि बड़ा से बड़ा अपराधी भी इसे देख ले, तो ख्षणों के लिए ही सही करुना का अवतार बन जाए। पूज रही थी, वह एकाएक दार्शनीकों के तरहे कहने लगी थी, ये हिमशिखर जल स्थंभ है, पूरे एशिया के, देखो प्रकृती भी किस नायाब ढंग से सारा इंतिजाम करती है, सर्दियों में बर्फ के रूप में जल संग्रह कर लेती है, और गर्मियों में पानी के लिए जब तरही तरही मचती है, तो ये ही बर्फ शिलाएं, पिघल पिघल, जल धारा बन, हमारे सूखे कंठों को तरावट पहुचाती है, कितनी अध्भुत व्यवस्था है, जल संचय की, मणी ने अभी भूत हो माथा नवाया, जाने कितना रिण है हम पर इन नदियों का, हिम शिखरों का, संसार कितना सुन्दर, स्वपन जगाते उन लमों में मैंने सोचा, पर तभी उदासी की एक जीनी सी परत मुझ पर छा गई, उड़ते बादल की तरहें पत्थर तोड़त उन पहाड़ीनों का ख्याल आ गया, आत्मा की अनन्त परतों को छीलता हुआ हमारा यह सफर थोड़ा, और आगे बढ़ा कि तभी देखा, एक के दुकी फोजी छाउनिया, जान आया, यह बौर्डर एरिया है, थोड़ी दूर पर ही चीन की सीमा है, एक फोजी से मैंने कहा, इतने कड़कडाती ठंड में, उस समय तापमान माइनस पंद्रे डिगरी सिल्शेस था, आप लोगों को बहुत तकलीफ होती होगी, वह हस दिया, एक उदास हसी, आप चैन की निम्द सो सकें, इसलिए तो हम यहाँ पहरा दे रहे हैं, फिर ही भेटुला, अर्थात फिर मिल कहते हुए गितेन ने जीब चालू करती, थोड़ी देर बाद ही फिर दिखी एक फोजी छावनी जिस पर लिखा था, we give our today for your tomorrow, मन उदास हो गया, भीतर कुछ पिघलने लगा, महानगर में रहते हुए कभी ध्यान ही नहीं आया कि जिन बरफीले इलाकों में वैसाख के महिने में भी पांच मिनट में ही हम ठिठूरने लगे थे, हमारे ये जवान, पौश और माग में भी, जबकि सिवाई पैट्रोल के सब कुछ जम जाता है, तैनात रहते हैं, और जिन संकरे, गुमावदार और खतरनाक रास्तों से गुजरने भर में हमारे प्राण काप उठते हैं, उन रास्तों को बनाने में जाने कितनों के जीवन अपनी मियाद के पूर्वी ही खत्म हो गए हैं। मेरे लिए यह यात्रा सच मुझ ही एक खोज यात्रा थी, पूरा सफर चेतना और अंतरात्मा में हलचल मचाने वाला था। बहराल, अब हम लायूंग वापस लोट कर फिर यूम थांग की ओर। जितेन कुछ दिन पूर्वी नेपाल से ताजा ताजा आया था। यूम थांग की घाटियों में एक नया आकरशन और जुड़ गया था। धेरों धेर प्रियुता और रूडों डेंडरों के फूल। जितेन बताने लगा, बस पंध्रे दिनों में ही देखेगा, पूरी घाटि फूलों से इस कदर भर जाएगी कि लगेगा फूलों की सेज रखी हो। यहां रास्ते अपेक्षाकृत चोड़े थे, इस कारण खत्रों का एहसास कम था। इन घाटियों में कई बंदर भी दिखे, कुछ अकेले तो कुछ अपने बाल बच्चों के साथ। बहरहाल, घाटियों, वादियों, पहाडों और बादलों की आँख मिचोली दिखाती, पहाडी कबूतरों को उड़ाती, हमारी जीप, जब यूम थांग पहुँची, तो हम थोड़े निराश हुए। बर्फ से ढके कटाओं के हिमशिकरों को देखने के बाद यूम थांग थोड़ा ठीका लगा, और यह भी एहसास हुआ कि मन्जिल से कहीं ज्यादा रोमांचक होता है मन्जिल तक का सफर। बहराल यूम थांग में चिप्स बेचती एक सिक्किमी युवती से मैंने पूछा, क्या तुम सिक्किमी हो? नहीं, मैं इंडियन हूँ, उसने जवाब दिया, सुनकर बहुत अच्छा लगा, सिक्किम के लोग भारत में मिलकर बहुत खुश हैं, जब सिक्किम स्वतंत्र जवाडा था, तब तूरिष्ट उद्योग इतना नहीं फला फुला था, हर एक सिक्किमी भारत ये आबो हवा में इस कदर घुल मिल गया है, कि लगता ही नहीं, कभी सिक्किम भारत में नहीं था, जीप में बैठने को हुए, कि एक पहाड़ी कुत्ते ने रास्ता ताट दि क्या, विस्मे और अविश्वास से मैं उसे सुनती रही, क्या समुद्र की तरह कुत्तो पर भी पूर्णिमा की चांदनी कामनाओं का ज्वार भाटा जगाती है, खैर, लोटती यात्रा में जीप में भी जितेन हमें रकम रकम की जानकारियां देता रहा, मैडम, यहां एक पत्थर है, जिस पर गुरुनानक के फुट्परिंट है, कहते हैं, यहां गुरुनानक की थाली से थोड़े से चावल छिटक कर बाहर गिर गए थे, जिस जगह चावल छिटक कर गिरे थे, वहां चावल की खेती होती है, करीब तीन-चार किलोमीटर बाद ही उसने फिर देवी देवताओं का निवास है, यहां जो गंदगी फैलाएगा, वह मर जाएगा, तुम लोग पहाड़ों पर गंदगी नहीं फैलाते, उसने जीव निकालते हुए कहा, नहीं मैडम, पहाड, नदी, जरने, हम इनकी पूजा करते हैं, इन्हें गंदा करेंगे, तो हम मर हम, तभी गैंग टॉक इतना सुन्दर है, मैंने कहा, गैंग टॉक नहीं मैडम, गंतोक करिए, इसका असली नाम गंतोक है, गंतोक का मतलब है पहाड़, मैं कुछ पूछती कि वह फिर चालू हो गया, मैडम, यूम थांग भी पहले टॉरिस्ट स्पॉर्ट नहीं था, यह तो सिक्किम जब भारत में मिला, उसके भी कई वर्षों बाद, भारतीय आर्मी के कप्तान, शेखर दत्ता के दिमाग में आया, कि यहां सिर्फ फौजियों को रख कर क्या होगा, गाटियों के बीच रा रास्ते बन रहे हैं, हाँ, रास्ते अभी भी बन रहे हैं, नए नए स्थानों की खोज अभी भी जारी है, शायद मनुष्य की इसी असमाप्त खोज का नाम सौंदर्य है, मन ही मन में कहती हूँ, जीप आगे बढ़ने लगते है, शब्द अर्थ, अतिंद्रियता, यानि इंद्रियों से परे, उजास, अर्थात, प्रकाश, उजाला, रकम रकम, अर्थात, तरह तरह के, रफ्ता-रफ्ता, अर्थात, धीरे-धीरे, शिद्धत, अर्थात, तीवर्ता, प्रबल्ता, अधिक्ता, मुंदकी, अर्थात, सिर, मशगूल, अर्थात, व्यस्त, अभिशप्त, अर्थात, शापित, अभियुक्त, सरहदों, अर्थात, सीमा, तामसिकताएं, अर्थात, कमों गुण से युक्त, कुटिल, दुष्ट वासनाएं, अर्थात, बुरी इच्छाएं, सयानी, अर्थात, समझदार, चतुर, जन्नत, अर्थात, स्वर्ग, चैर्वेती, चैर्वेती, अर्थात, चलते रहो, चलते रहो, थाठे, अर्थात, हाथ में पढ़ने वाली गाठें, या निशान, वेश्ट एट रिपेइंग, अर्थात, कम लेना और ज्यादा देना, वर्बीला, अर्थात, बढ़े हुए पेट वाला, मध्धिम मध्धिम, अर्थात, धीमी, हलकी, हलाहल, अर्थात, विश, जहर, संक्रमन, अर्थात, मिलन, संयोग, लेवल, अर्थात, तल, स्तर, सुर्खियों, सुर्खियों, अर्थात, चर्चा में आना, अर्थात, निगल लिया, गुर्ण, अर्थात, निगल लिया, राम रोचो, अर्थात, अच्छा है, टूरिस्ट, स्पॉर्ट, अर्थात, भ्रमन स्थल, प्रश्न अभ्यास अलग अवसरों की ओर संकेत करता है। आत्मा एक सी क्यों दिखाई दी। प्रश्न छे, जिते नार्गे की गाइड की भूमिका के बारे में विचार करते हुए, लिखिये कि एक कोशल गाइड में क्या गुन होते हैं। प्रश्न साथ, इस यात्रा वृत्तांत में लेखिका ने हिमालय के जिन जिन रूपों का चित्र खींचा है, उन्हें अपने शब्दों में लिखिये। प्रश्न आठ, प्रक्रती के उस अनन्त और विराठ स्वरूब को देख कर लेखिका को कैसी अनुभूती होती है। प्रश्न दस, सैलानियों को प्रक्रती की अलोकिक छटा का अनुभव करवाने में किन-किन लोगों का योगदान होता है। उलेख करें। प्रश्न ग्यार है, कितना कम लेकर ये समाज को कितना अधिक वापस लोटा देती हैं। इस कथन के आधार पर स्पस्ट करें कि आम जनता की देश की आर्थिक प्रगती में क्या भूमिका है। प्रश्न बार है, आज की पीढ़ी द्वारा प्रक्रती के साथ किस तरह का खिलवार किया जा रहा है। इसे रोकने में आपकी क्या भूमिका होनी चाहिए। प्रश्न तेर है, तेर है, प्रदूशन के कारण स्नोफॉल में कमी का जिक्र किया गया है। प्रदूशन के और कौन-कौन से दुश परिणाम सामने आए हैं। लिखें। प्रश्न चौदह कटाओ, पर किसी भी दुकान का न होना उसके लिए वर्दान है। इस कथन के पक्ष में अपनी राय व्यक्त कीजिए। प्रश्न पंद्रह प्रकृती ने जल संचे की व्यवस्था किस प्रकार की है। प्रश्न 16 देश की सीमा पर बैठे फौजी किस तरह की कठनाईयों से जूचते हैं। उनके प्रती हमारा क्या उत्तरदायत्व होना चाहिए। अभी आप सुन रहे थे पाठ तीन चाना साना हाथ जोड़ी। ध्वनी संपादन, निर्माण तथा निर्देशन, विमलेश चौधरी, प्रस्तती, C.I.E.T. N.C.E.R.T. नईदिल्ली, भारत। झाल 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 झाल